असलाम अलेकुम वेवर्स वेलकम तू मैं चैनल उमीद है आप सब खेरियस से होंगे खुश पाश होंगे जुमा मुबारक आप सबको आज की मेरी वीडियो जो है वो फूट पर नहीं है आज की मेरी वीडियो है ऑनलाइन शॉपिंग पर आज कल ऑनलाइन शॉपिंग बहुत जादा आम हो गई है लेकिन ऑनलाइन शॉपिंग करते वक्त हमें यह डर लगता है कि हम ऑनलाइन शॉपिंग करें या ना करें तो मैं आपको आज इसी पारे में वीडियो बना के दे रही हूं कि हमें ऑनलाइन शॉपिंग करनी चाहिए या नहीं करनी चाहिए और अगर करनी चाहिए तो हम किस तरीके से कर सकते हैं online shopping और क्या pre questions हो सकती हैं? मैं भी online shopping करती हूँ और आज मैं आपके साथ share भी करूँगी कि मैंने क्या-क्या online buy किया और क्या अच्छा निकला और क्या मेरा नुकसान हुआ चले शुरू करते हैं वीडियो को सबसे पहले मैं आपको बताऊंगी कि मैंने मिस्रोस से अभी मिस्रोस पर सेल लगी हुई थी तो मैंने मिस्रोस से दो प्रोडक्ट्स ऑनलाइन ओडर किये थे जिसमें से एक तो ये है ये देखें ये फेस पॉडर है इसका रिजल्ट बहुत अच्छा है ये औरिजनल है मिस्रोस का देख सकते हैं याँ पर मेरी और भी इंफॉर्मेटिव वीडियो देखने के लिए मेरा चैनल को सबस्क्राइब करें ताकि आपको जो वीडियोस है शुरू में ही आपको मिल जाया करें प्लीज सब्सक्राइब मैं चैनल इसको मैंने यूज किया है इसका रिजल्ट बहुत अच्छा है और इसके इलावा मैंने एक ये करेक्टर बाई किया था ये भी मिस्रोस का है और इडनल है जी ये देखिएगा ये करेक्टर है इसका रिजल्ट बहुत अच्छा है लेकिन मुझे इसमें एक बात ये लगी कि इसकी जो कॉंटिटी है वो बहुत कम है ये आप देख सकते हैं बस ये फतम हो गया ये इतना ही है कॉंटिटी कम है इसका रिजल्ट अच्छा है तो फिर पेसे मेरे जाया नहीं है हम उनलाइन जब भी शॉपिंग करते हैं तो हमें सिर्फ इस बात का खयाल रखना चाहिए कि हम कौन सी वेबसाइट से शॉपिंग कर रहे हैं वो वेबसाइट ओरिजिनल है भी या नहीं और ये वेबसाइट हमें किस के तवस्ल से हमें मिल रही है तो इसके हिसाब से अगर हम शॉपिंग करते हैं तो हमारा कभी भी नुपसान नहीं होता ओनलाइन शॉपिंग जब भी हम करते हैं तो जब हम कोई प्रोड़क्ट खरीदना चाहते हैं और सबसे पहले उसका हमें रिव्यूद देखना चाहिए क्योंकि पब्लिक रिव्यूद से मिल जाती है तो अगर हम देख लेते हैं तो उससे हमें ही होता है क्या सामने वाले का पता चल जाता है वह प्रोड़क्ट के बारे में क्यार सोच तो है पर अब इसके इलावा मैं आपको बताओंगी मैंने एक वार दराज से भी शॉपिंग किये एक वार नहीं काफी बार की है लेकिन दराज का कभी जो है माटिरियल अच्छा निकलता है कभी दोका हो जाता है ये लाइनर जो है वो मैंने दराज से भारीदा था लाइनर भूट तो आपको निकला मेरा ताइम हो गया इसको खरीदे हुए भी इसके जो निप है अभी तक खराब नहीं गिए यह आप देख सकते हैं और यह सिर्फ मैंने 65 रुपीज का खरीदा था तो मुझे इतना महिंगा नहीं लगा था तो मुझे इसमें मैं आपको यह भी रिकमेंड करूंगी यह अगर आप चीज खरीदें तो उसके पहले रिव्यू देखा करें क्योंकि एक बार मैंने दरास से जो जूते रखने वाला रेक होता है वो मंगवाया था तो उसमें उसकी कॉलिटी इतनी खराब थी हलाके उसके पैसे सही थे लेकिन उसकी कॉलिटी बहुत खराब थी तो उसमें मुझे एक बार धुका हुआ मैंने उसके रिव्यू जेक नहीं किये थे जब मैंने स्टार्टिंग में जब मैंने ऑन इसके इलावा मेरी एक फ्रेंड है उन्होंने एक वेबसाइट से यह और किया है यह डायटरी सप्लिमेंट है बेसिकली यह मैं आपको शूर करती हूं यह दिछेगा यह किसी के अमानत है इसलिए मैं इसको फोला नहीं है मेरा होता तो मैं आपको फोल के दिखाती उन्होंने म मेरे थ्रो मंगवाया है यह क्योंकर अनका भी यहिशु है कि अनको जिसे होते हैं सबके कुछ ना कुछ इस तो उनका भी कुछ ना कुछ इशू है अब यह देखें यह अन्मपनी का नाम है ऐसकिय चेशारा है और इसके जो यहां पर रेट्स लिखे में हैं इंग वह है 3800 लेकिन यह उनको 3800 का नहीं मिला यह उनको 2400 का मिला यानि सेल में लिया तो यह डिसकाउंट पर मिला होगा तो यह जो है यह है बेसिकली एक डायेटरी सप्लिमेंट है जो इनके मुताविके कहते हैं कि यह रंग को बोरा करता है और इसकीन को ग्लोव देता है देख सकते हैं इसकीन वाइटरी सप्लिमेंट यह प्योर एल ग्यूता थायोन विद आ कम्बिनेशन ओफ वाइटमिन सी हमें पता है कि वाइटमिन सी से हमें जो हमारी स्किन है वो ग्लो करती है इस एं अंटी अक्सिदेंट अंटी अक्सिदेंट मतलब हमारा जो जिसम के हमारी बोड़ी के अंदर तो जाहिर है अगर हमारे ऑक्सिजर्ण होगा अच्छा होगा गर डायजेस्चन होगा अगर अच्छा होगा तो हमारी फैरनेस पर अशर पड़ेगा यानि अच्छी हो जाएगी फैरनेस्ट इसमें लिखा हुआ है एसा यह वाइटमिन सी का बता यह यूज नहीं किया है जब यूज कर लेंगे तो आपको इसके बारे में रिव्यू देंगे जब यूज हो जाएगा जब इसके बारे में रिजल्ट पता चलेगा कि इसका रिजल्ट कैसा है तब आपको बताएंगे इंशाला और मेरी वीडियो को लाइक करें अगर आपको पसंद आईगे वीडियो शेयर करें सब्सक्राइब करें और एक बात का ध्यान रखिएगा जब भी ऑन लाइन शोपिंग करें तो हमेशा उसको रिव्यू देखें उसके कमेंट्स देखें छास तोरसे जब आप फेस्बूक से करते हैं तो अकसर ऐसा होता है कि वहाँ पर फेक साइट्स पनिवी हूती है तो उन फेक साइट्स पर वह जो बेच रहे होते हैं माटीरियल वे गज़ तो प्रोड़क्त अाया म 꽂ए था तो उन्होंने मुझे पताया कि मेरे साथ ये धुका हुआ है तो मैंने सुचा आपके साथ शेयर करूँ आप भी जब भी आप उनलाइन चॉपिंग करें तो रिव्यूज जरूर चेक किया करें बायर्स के रिव्यूज होते हैं बायर्स के कमेंट्स होते हैं वो जरूर चेक किया करें आप तो आपको धोका नहीं होगा इंशाला चले आप मैं वीडियो को खतम करती हूँ यहां मेरी वीडियो खतम होती है नेक्स्ट वीडियो में मिलेंगे इंशाला लापिस